हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और बेटा आज हम पढ़ रहे हैं हमारी फोर्थ क्लास के मैथ्स का fifth chapter the way the world looks की किस तरह से हमें संसार दिखाई देता है, चीज़ें दिखती हैं। तो यहाँ पे बेटा कुछ पोर्शन हमने पढ़ लिया है और अब हम कर रहे हैं इसका आगे का पोर्शन। तो यहाँ अपने पास है the park behind Gappu's house. Do you remember the park behind Gappu's house? कि गप्पू के घर के पीछे जो पार्क था वो आपको याद है? Here is bigger picture of this park, look at it carefully and answer the question. अब वो पार्क हमें बड़ा करके दिखाया गया है, इसको अच्छे से देखो कि इसमें क्या क्या है और फिर इसके रिलेटेड हमें आंसर देने हैं। तो देखो यहाँ पे पार्क में क्या क्या है, ये बेंच है यहाँ पे, ये बास्केटबॉल वहाँ पे ये बास्केटबॉल का खेलने का है ना, और ये यहाँ पे शीशा यानी कि झूले लगे हुए हैं, यहाँ पे ये कुछ फ्लावर्स से दिख रहे हैं भाई, और ये स्वीट्स की शॉप जो वो कह रहा था कि मुझे तो आज ही पता चला है, है ना, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। देखो एक इसमें गेट बता रखे हैं अलग अलग, ये ए गेट, ये बी, जहाँ पे ये लिखे हुए हैं लेटर, ये सी और ये डी, इस तरह से इस पिक्चर में है। तो चलो देखते हैं हम क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं। Mark the gate nearest to the sweet shop. तो स्वीट शॉप कहाँ पे, ये वाली है ना, और इसके नज़दीक कौन सा है? ए गेट है, बी है, सी है या डी है? तो देखो बेटा ये ए है, ये बी है, सी और डी तो वैसे ही दूर है, तो इन दोनों में से कौन सा है इसके पास? इसके नियर है ए गेट, तो यहाँ हम ए पे राइट की टिक लगा देंगे। आगे है which gate is nearest to Gappu's house, और गप्पू के घर के पास कौन सा गेट है? तो यहाँ पे देखो गप्पू का घर कौन सा है, गप्पू का घर ये है, और इसके नज़दीक कौन सा गेट होगा बताओ? ए गेट है, बी है या सी है? ए गेट है, ठीक है, तो यहाँ हम लिख देंगे A. If you enter from gate B, यदि आप एंटर करते हो बी गेट से, ये वाला है ना बी गेट, तो क्या है कि green bench will be your, green bench होगी। तो बेटा किस तरह से होगी, कौन सी साइड आएगी, लेफ्ट होगी, राइट होगी या फ्रंट होगी? तो यहाँ से बी से हम एंटर कर रहे हैं तो ये हमारा कौन सी साइड होगी, ये हमारी लेफ्ट साइड होगी, तो इस पर हम राइट की टिक लगा देते हैं। आगे है when Susan is entered the park the flower bed was to her right, कि जब वो अपने घर से पार्क में एंटर करती है तो फ्लावर बेड उसके राइट है। Which gate did she enter from, तो वो कौन से गेट से एंटर करती है? तो देखो बेटा यहाँ पे ये फ्लावर बेड है, है ना, ये फ्लावर दिख रहे हैं रेड ब्लू से ग्रीन से, है ना, तो यहाँ ये कब कौन से गेट से करेगी तो उसके ये कौन सी साइड आ जाएंगे, राइट हैंड साइड। तो कौन से गेट से, तो ये डी गेट से एंटर करेगी तभी राइट होंगे, बाकी औरों से नहीं होंगे। अब आगे कह रहा है which of these Is nearest to you if you enter from gate C. अब गेट सी अपने पास है यहाँ पे, और यहाँ से एंटर करेंगे तो कौन सी चीज़ हमारे पास होगी, बास्केटबॉल कोर्ट या ग्रीन बेंच या फ्लावर बेड या शीशा। तो देखो यहाँ से एंटर कर रही हैं, इधर शीशा है और इधर ये बास्केटबॉल कोर्ट है, है ना, और फ्लावर बेड तो उधर है, है ना। तो कौन सा नज़दीक होगा, सबसे नज़दीक तो हमारे पास होगा शीशा। तो ये फोर्थ अपना राइट ऑप्शन है। अब आगे कह रहा है इस्माइल हाउस, इस्माइल का घर है ये। On the phone Ismail told Srijita the route of his house from her house. अब यहाँ पे इस्माइल इसमें सृजिता को अपने घर से उसका, सृजिता के घर से अपने घर का रूट बता रहा है कि किस तरह से। The route map is shown here, और ये जो मैप दे रखा है ये इसका रूट है। देखो ये सृजिता का घर है, तो यहाँ से ये ऐसे ऐसे करके यहाँ तक जाएगी, ब्रिज को पार करेगी, पार्क और ये आ जाएगा। या फिर इधर से भी जा सकती है कि अपने घर से चले, इधर मुड़ेगी, यहाँ पे ये, ये क्रॉस करेगी और ये पार्क को क्रॉस करके ये इस्माइल का, ये दो रास्ते इसके हैं, ये यहाँ से जा सकती है।
अब बेटा यहाँ पे देखो, this is the what Ismail told Srijita. तो सृजिता से जो इस्माइल ने रास्ता बताया वो यहाँ नीचे लिखा हुआ है। From our house reach the milk booth and then take a left turn. Milk booth पे पहुंचो तुम्हारे इस घर से और फिर लेफ्ट टर्न लेना है। From the second crossing take a right turn and go over the bridge. यहाँ से ऐसे गए और फिर ब्रिज के ऊपर से चले गए, फर्स्ट टर्न पे नहीं सेकंड टर्न में। Go straight and then take the first right turn. अब यहाँ से राइट टर्न ले लेंगे तो किधर आएंगे, गलत, ये तो इधर कैसे आएंगे। After about hundred metre you will see a big park. और हंड्रेड मीटर चलने के बाद पार्क, तो बेटा यहाँ पे ये गलत कर दिया इसने, ये कह रहा है ये राइट, राइट आएंगे तो इधर कहीं पार्क नहीं है और ही कहीं रास्ता चला जाएगा, पार्क तो उसके लेफ्ट में है। When you cross the park you will come to side lane, my house is first house in the lane. और पहला ही घर है ये, आगे गलत डायरेक्शन में। Did Ismail do wrong somewhere, can you correct him. हाँ, तो यही कह रहा है कि कुछ गलत बताया, हाँ गलत ही बताया इसने। जब ये कहा ना कि राइट टर्न लेना है, वहाँ पे उसको लेफ्ट बोलना चाहिए था, यहाँ पे आएगा take the first left turn. ठीक है, ये कह रहा है कि show where Srijita will come if she takes the route he told her. जो उसने बताया इस्माइल ने वो वाला ले गया अगर रास्ता तो कहाँ जाएगी बेटा, टर्न के बाद ये तो दूसरी तरफ पता नहीं कहाँ शहर में या कहीं चली जाएगी अंदर, उसके घर वो नहीं पहुंचेगी, इधर आ जाएगी वो।
Write the direction for going from Ismail house to Srijita house. और अब तुम्हें वो लिखना है रास्ता, वो डायरेक्शंस लिखनी है जो कि सृजिता अपने, सृजिता अपने घर से इस्माइल के घर तक जाने के लिए उसको बताएगी।
अब बेटा यहाँ पे देखो, from Ismail house take first right turn, इसके घर से पहला राइट टर्न लेंगे, फिर go the first left after crossing the ये जो अपना, अ, ब्रिज है, टेक सेकंड राइट टर्न, और सेकंड राइट टर्न जो कि कहाँ पे है, ये मिल्क बूथ के पास है। गो स्ट्रेट अबाउट हंड्रेड मीटर या वन हंड्रेड, ये हंड्रेड की बजाय थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है। You will find the red colour house of the Srijita. ये रेड कलर का दिख रहा है, तो ये इनकी रास्ता जो बताया है सृजिता ने उसके अपने घर का, ठीक है।
अब यहाँ पे है Jibli and big box. Do you remember Jibli the ant in the math magic book 3? Well one day Jibli saw a big box on her way, it look like this. तो रास्ते में जा रही है ये चींटी, तो इसको बड़ा सा बॉक्स दिखा कि इस तरह का दिखता है। Jibli moved across and turn left, आगे चलती है और लेफ्ट मुड़ती है। Now she could see the other faces of big box. अब ये दूसरा फेस इसका दिख रहा है, यहाँ पे 4 वाला है और यहाँ पे 5 वाला है। फिर आगे जिबली वाज कंफ्यूज, अब वो कंफ्यूज हो जाती है, व्हाट वाज दिस बॉक्स, ये बॉक्स क्या है। She climbed on a cup and tried to see from there. एक कप पे चढ़ती है और वहाँ से उसको देखने की कोशिश करती है, तो फिर उसको बॉक्स ऐसा दिखाई देता है, ऊपर 1 4 5। Can you guess what that box like thing was, कि ये जो बॉक्स जैसी चीज़ उसे दिख रही है जिबली को, ये क्या है? क्या है भाई? ये डाइस है ना, जिससे तुम लूडो कैरम वगैरह खेलते हो। हाँ, अब कह रहा है the number on the opposite faces of this box add up to 7। तो मेन चीज़ ये है कि ये जो डाइस है इसमें ऑपोजिट जो भी नंबर है, एक फेस के दूसरे फेस जो फेस अपोजिट है उन दोनों का सम 7 होता है, और ये स्टैंडर्ड डाइस में ऐसे ही होता है।
तो बेटा अब आगे ये हमसे कुछ क्वेश्चन पूछ रहा है, which number was on the opposite side of 5। तो 5 के जो अपोजिट है उसमें कौन सा नंबर होगा, जो इन दोनों का अपोजिट है उन दोनों का सम 7 होगा ना, तो हम 7 में से 5 सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो अपने पास आएगा 2। तो 5 के अपोजिट जो डायरेक्शन है उसमें 2 आएगा। अगला है in the picture which number will be at the bottom. Bottom में कितना होगा, देखो ऊपर जो है सबसे टॉप पे है, टॉप वाले पे क्या है 1 है, और, अ, टॉप और बॉटम दोनों का मिला के कितना होना चाहिए 7। तो यहाँ पे 7 में से 1 सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो अपना आएगा 6।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which number will Jibli see if she again turn left from five. Five से दोबारा अगर वो लेफ्ट टर्न ले तो उसको कौन सा नंबर दिखाई देगा? बेटा वो वाली डायरेक्शन रहेगी, तो इनमें फोर का और उस डायरेक्शन का सम सेवन आना चाहिए, तो सेवन में से फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री आएगा अगर जिबली लेफ्ट टर्न एक बार फिर से लेती है तो। अब आगे काफ़ी सारी पिक्चर्स ये दे रखे हैं यहाँ पे। What will this box look like if you open it up, mark the correct picture. अगर हम इस डाइस को खोलेंगे तो कौन सा जो खोलने के बाद में जो पिक्चर है कौन सी सही है। तो इनमें वही चीज़ हमें याद रखनी है कि अपोजिट जो डायरेक्शन है उनका सम सेवन होना चाहिए। तो देखो इसको जब खोलेंगे तो यहाँ देखते हैं ये थ्री फोर इसका सम होना चाहिए सेवन और वन सिक्स का टू फाइव का, इन में जो भी लिखा हुआ है उनका सम हमारा सेवन आना चाहिए। तो यहाँ पे बेटा इन सब का सम सेवन आ रहा है, थ्री फोर का भी सेवन, वन और सिक्स का सेवन, फाइव टू को जोड़ेंगे तो भी सेवन आएगा। ठीक है, अगली में देखते हैं थ्री और फोर सेवन हो गया। अब वन और टू ये वाला बॉक्स मिलना चाहिए ना सम तो, लेकिन इनका सम तो थ्री आ रहा है, सेवन नहीं है, इसलिए ये इसकी नहीं है, वो ओपन करने के बाद ये पिक्चर नहीं बनेगी। सी में देख लेते हैं फोर और फाइव, तो ये तो नाइन हो गए, यहाँ पे नहीं बने क्योंकि अपोजिट जो डायरेक्शन है उनका सम सेवन होना चाहिए अपने पास, ये भी नहीं है। अगला देख लेते हैं सिक्स थ्री वन फोर, ये भी नहीं है क्योंकि सिक्स थ्री नाइन और वन और फोर को करेंगे तो फाइव और ये फाइव टू इसका सेवन होगा, लेकिन सभी का सम सेवन होना चाहिए ना, इसलिए ए ऑप्शन ही अपना राइट ऑप्शन है। इसको डाइस को खोलेंगे तो ए ऑप्शन जैसी पिक्चर बनेगी। आगे है draw a shape like this on a thick paper. एक थोड़े से मोटे पेपर पे इसी तरह की पिक्चर तुम्हें काटनी है। Cut it out and colour different faces in different colour. अलग अलग फेस पे अलग अलग करना होगा तुम्हें। जैसे थ्री लिखा है वहाँ पे रेड कर दे, वन वाले पे ब्लू करे, फोर वाले पे येलो करे, सिक्स वाले पे ग्रीन करें, फाइव वाले पे पिंक करें, अलग अलग कलर करना है, कहने का मतलब ये है। ठीक है, तो ये बेटा तुम्हें खुद ही करना है और अपने एक हार्ड पेपर लेके उस पर पहले पिक्चर बनाओ फिर कलर करो, ये आपका होमवर्क है। ठीक है, तो बेटा इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है, लेसन भी समाप्त हो जाता है, ये पूरा कंप्लीट हो गया। इसकी दोनों वीडियोस को देख के अच्छे से इसको तैयारी कर लेना इनकी, और कहाँ से कैसे दिखाई देता है ये कॉन्सेप्ट आपको मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई कमी लगती है तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट लिखो, आपको आंसर मिलेगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि इसी तरह की और वीडियोज़ भी आपको मिलते रहे। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि नई वीडियो डलते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.